हे नमस्कार दोस्तों, market prediction में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों देखने को मिल रहा है कि मार्केट धीरे धीरे गिर रहा है और जैसे कि निफ्टी आपको सत्रह हज़ार छः सौ के आसपास, सात सौ के आसपास देखने को मिल रहा है। तो यही एक अच्छे आइडियाज़ हैं कि यहाँ पे अगर मार्केट इतना ऊपर लेवल ऊपर चला गया है तो अब यहाँ से आप कैसे एक आइडिया लगाए हैं कि हमको यहाँ शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। तो देखने को मिलेगा कि indusind के ऊपर बात करेंगे, indusind bank काफ़ी यहाँ पे तेज़ी को देखने को मिली थी, जो कि हाई देखने को मिला एक हज़ार एक सौ नब्बे रुपये और ये बहुत ही अच्छा हाई है देखने को मिला यहाँ पे हमें। और देखने को मिलेगा कि इस बैंक के अंदर एकदम से गिरावट भी देखने को मिल रही है, जो कि उसी दिन के अस्सी रुपये की गिरावट देखने को मिली और उसी अस्सी रुपये की गिरावट एक सौ नब्बे के हिसाब से जो बड़ी थी। तो यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि वन जीरो एट नाइन का जो शेयर है, एक सौ नब्बे, एक हज़ार नब्बे का जो शेयर देखने को मिल रहा है, यहाँ पे चालीस रुपये की गिरावट आपको देखने को मिल रही है। मैं यहाँ पे बात करूँ लोगों, दोस्तों क्लियरली आपको बता दूं, अगर आप इसमें शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये वीडियो देखें और आपको थोड़ा समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों मैं नहीं कहता कि आप इन्वेस्ट वीडियो देखे करें, तो यहाँ पे मैं क्लियरली कर दोस्तों बताना चाहता हूँ, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बिकॉज ऐसे ही प्रॉफिटेबल नॉलेजेबल वीडियो मैं बनाता रहता हूँ, जहाँ पे एक शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के ऊपर बात करता हूँ और कैसे एक मोमेंटम नज़र आता है आपको, कैसे प्रॉफिट आपको निकालना है, कैसे बाय करना है, वो मैं आपको क्लियरली बताऊँगा। तो indusind यहाँ पे बैंक तो बहुत अच्छा है, बाकी यहाँ पे पर शेयर आपको पर डे के हिसाब से लगभग चालीस रुपये जो देखने को मिल रहा है, यहाँ पे लगभग पचास रुपये पर शेयर पर डे का यहाँ पे अप डाउन होता है शेयर का, लेकिन यहाँ पे आप लॉस भी ले सकते हैं तो प्रॉफिट भी अच्छा ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे संभल के ट्रेड करना होता है। सो मैं बात करूँ यहाँ पे दोस्तों स्टॉक डिटेल्स पे, तो आपको क्लियरली बता दूँ दोस्तों, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा वन जीरो एट नाइन का जो शेयर लगभग देखने को मिल रहा है। मतलब यहाँ पे मैं यहाँ पे अच्छी अपॉर्चुनिटी लगभग दूंगा कि आपको अगर इसमें बाई भी करना है तो लगभग एक हज़ार पचास के आसपास आप बाई कर सकते हैं, बिकॉज ऑलरेडी मैंने पिछले दो वीडियो बनाए जिसमें आपको वन ट्रिपल नाइन पे आपको आराम से मैं बाई करवा रहा था और अच्छी अपॉर्चुनिटी थी कि वहाँ पे आपको लगभग नौ सौ पचासी के आसपास भी आप बाई कर सकते थे लगभग दो हफ्ते पहले, जहाँ पे अच्छे रिटर्न्स देखने को मिले थे। और यहाँ पे से देखने को मिलेगा कि शेयर में काफ़ी तेज़ी आ गई है और ये जो है आपको देखने को मिल रहा है कि ये बहुत ही हाई देखने को मिला, लगभग ग्यारह सौ नब्बे के आसपास चला गया था। सो मैं यहाँ पे इसकी फंडामेंटल्स की बात करूँ तो लॉन्ग टर्म में अच्छी पॉजिटिविटी है और आपको शॉर्ट टर्म में भी अच्छी पॉजिटिविटी के साथ अच्छे रिटर्न्स भी देखने को मिल जाएंगे। फंडामेंटल्स मैं चेक चेक करके बताऊँ आपको तो यहाँ पे देखने को मिलेगा कि जो रैंक्स है फाइव नंबर पे आ रही है बैंक की और कंपनीज के साथ बीस कंपनी के साथ प्राइवेट सेक्टर के अंदर कंपनी काम कर रही है। वैल्यूएशन देखें तो वेरी अट्रैक्टिव है, बिकॉज इसमें जो फंडामेंटल्स हैं काफ़ी पॉजिटिविटी के साथ यहाँ पे फाइनेंशियल ट्रेड भी पॉजिटिविटी में देखने को मिल रही है और ग्रोथ अच्छी खासी देखने को मिल रही है शेयर शेयर के अंदर और कंपनी के अंदर, बैंक के अंदर भी काफ़ी अच्छी पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। सो यहाँ पे मैं बात करूँ स्टॉक के वन ईयर के रिटर्न की, तो वन ईयर के अंदर लगभग सेवेंटी सेवन परसेंट के रिटर्न देखने को मिले और इस सेक्टर के अंदर साठ परसेंट के रिटर्न एक अच्छी लेवल्स पर देखने को मिल रहा है। तो बात करें इंडस्ट्री प्राइवेट बैंक है और बात करें मार्केट के मार्केट कैप के हिसाब से तो चौरासी हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, जहाँ पे आपको DIVIDEND भी कंपनी प्रोवाइड कर रही है। तो यहाँ पे जो आपको पी जो रेशो देखने को मिलता है वो लगभग ट्वेंटी सिक्स परसेंट के हिसाब से यहाँ पे देखने को मिल रहा था। Book value two point zero two के हिसाब से। सो यहाँ पे अगर आपको एक अच्छे बैंक की तलाश है तो इंडसइंड काफ़ी अच्छा बैंक है, यहाँ पे इन्वेस्ट आप कर सकते हैं। बिकॉज मैं यहाँ पे सबसे ज़्यादा यहाँ पे प्रायोरिटी लेता हूँ कि फाइनेंशियल ट्रेड फाइनेंशियल ट्रेड अगर अच्छी है तो आपको इन्वेस्ट कर लेना चाहिए। अगर वेरी अट्रैक्टिव है तो कोई नुकसान ही नहीं है, यहाँ पे अच्छे से इन्वेस्ट कर सकते हैं। सो यहाँ पे समझदारी की बात है, आपको खुद एनालिसिस करना ज़रूरी है। Thanks for watching, धन्यवाद।